Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का प्रश्न है, ज्वालामुखी क्रिया क्या है? ज्वालामुखी को कितने प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है? आप लोग लाइक करें, शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। तो पहले तो यहाँ बताना आपको कि ज्वालामुखी क्रिया है क्या और उसके बाद इनके प्रकारों को वर्गीकृत करते हुए चलना है। शुरू करते हैं। ज्वालामुखी क्रिया के अंतर्गत भूगर्भ में गैस एवं मैग्मा बनने से लेकर ज्वालामुखी या उद्गार के द्वारा धरातल पर लावा के प्रकट होने तक की क्रिया को शामिल किया जाता है। यानी ज्वालामुखी के अंतर्गत जो भूगर्भ के अंदर यानी पृथ्वी के अंदर जो गैस है या मैग्मा है, जब वह विस्फोट होकर के बाहर निकलता है तो उसे ज्वालामुखी के अंतर्गत शामिल किया जाता है। ज्वालामुखी क्रिया दो रूपों में संपन्न होती है। एक अभ्यांतरिक अर्थात धरातल के नीचे मैग्मा का जमना तथा दूसरा बाह्य मैग्मा का लावा के रूप में धरातल पर आना। जब ज्वालामुखी पृथ्वी के अंदर जम जाती है तो वह मैग्मा कहलाती है और जब यह पृथ्वी के बाहर निकल करके आती है तो यह लावा कहलाती है। और ये ज्वालामुखी के संरचना का चित्र है कि यहाँ पर ज्वालामुखी छिद्र क्या है, ज्वालामुखी क्रेटर क्या है, ज्वालामुखी नली क्या है, मैग्मा का ऊर्ध्व प्रवाह कैसा है, अत्यधिक ताप के कारण शैलों का गलन होता है तो कहाँ पे होता है, तो सबका मैंने पूरा एक चित्र के रूप में वर्णित कर दिया है। अब ज्वालामुखी उद्गार की प्रवृत्ति और धरातल पर विकसित आकृतियों के आधार पर ज्वालामुखी को निम्नलिखित मुख्य प्रकारों में वर्गीकृत किया जाता है। ये शील्ड ज्वालामुखी, शील्ड ज्वालामुखी ये ज्वालामुखी मुख्यतः बेसाल्ट से निर्मित होते हैं जो तरल लावा के ठंडा होने से बनते हैं। सामान्यतः ये कम विस्फोटक होते हैं। इन ज्वालामुखियों के निकास पर कम ऊंचाई का शंकु बनता है। हवाई द्वीप के ज्वालामुखी इसी के उदाहरण हैं। हवाई द्वीप जिसकी राजधानी है होनोलुलु, यह अमेरिका का उनचासवां प्रांत है, प्रशांत महासागर में स्थित है। तो यहाँ पर एक जो शंकु हवाई का पाया जाता है यह शील्ड प्रकार के ज्वालामुखी का उदाहरण है।
मिश्रित ज्वालामुखी, ये ज्वालामुखी प्रायः अधिक विस्फोटक होते हैं। इनसे उद्गारित लावा बेसाल्ट की अपेक्षा अधिक ठंडा व गाढ़ा होता है, जैसे जापान का माउंट फूजी। जापान का माउंट फूजी जो ज्वालामुखी है, यह मिश्रित ज्वालामुखी का उदाहरण है। ज्वालामुखी कुंड, ये पृथ्वी पर पाए जाने वाले सर्वाधिक विस्फोटक ज्वालामुखी हैं, जिनमें विस्फोट के बाढ़, विस्फोट के बाद यहाँ पे धसाव हो जाता है और धंसे हुए विध्वंस गर्त को ही ज्वालामुखी कुंड कहा जाता है। जैसे इंडोनेशिया का क्राकातोआ ज्वालामुखी ज्वालामुखी कुंड का एक उदाहरण है। बेसाल्ट प्रवाह, बेसाल्ट प्रवाह क्षेत्र ये ज्वालामुखी एक बड़े विस्तृत क्षेत्र में अत्यधिक तरल लावा का उद्गार करते हैं। आपको ज्ञात होगा कि जब आपने भूपर्पटी पढ़ा होगा तो उसमें क्रस्ट, मेंटल और कोर के बारे में जब संरचना का डिवीज़न किया होगा तो आपने सीमा, सियाल और नीफे जैसे जो परत हैं उनकी चर्चा देखी होगी। तो बेसाल्ट और ग्रेनाइट के रूप में जब वर्गीकृत किया जाता है तो जो महासागर के क्षेत्रों में या नीचे जाकर के जम जाते हैं वो बेसाल्ट कहलाते हैं, बाहर आते हैं ग्रेनाइट कहलाते हैं महाद्वीपों में। तो इसका वर्गीकरण ज्वालामुखी के रूप में भी देखा जाता है। तो बेसाल्ट प्रवाह क्षेत्र ये ज्वालामुखी एक बड़े विस्तृत क्षेत्र के अत्यधिक तरल लावा का उद्गार करते हैं। भारत का दक्कन ट्रैप बृहद बेसाल्ट लावा प्रवाह का उदाहरण है। मध्य महासागरीय कटक ज्वालामुखी, इन ज्वालामुखियों का उद्गार महासागरीय बेसिन क्षेत्र में होता है। इस कटक के मध्यवर्ती भाग में लगातार उद्गार होता रहता है, जैसे किलाऊ ज्वालामुखी। इसके अतिरिक्त उद्गार के अवधि के अनुसार जागृत, प्रसुप्त एवं शांत ज्वालामुखी में विभाजित किया जाता है। देखिए, ज्वालामुखी का जो वर्गीकरण है जो अवधि के आधार पर है वो तीन प्रकार के हैं। बाकी जो अलग-अलग उनके क्राइटेरिया हैं, प्रकार हैं, उसमें वर्गीकृत किया गया, उपरोक्त मैंने बताया भी है। और जो उद्गार की अवधि से जागृत, प्रसुप्त और शांत ज्वालामुखी। जागृत ज्वालामुखी ऐसे ज्वालामुखी होते हैं जो कि समय-समय पर जो है प्रस्फुटित होते रहते हैं, यानी वहाँ से उद्गार होता रहता है। और प्रसुप्त ज्वालामुखी है ये कभी-कभी दस साल, पाँच साल, बीस साल पर एक बार फूट जाता है। और शांत ज्वालामुखी का यहाँ पर ज्वालामुखी का फटना बंद हो चुका होता है, बस इनके जो ऊपर के भाग हैं वो एक क्रेटर झील के रूप में समाहित हो जाते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।